सो, स्वागत है बच्चों abhimanu IAS के इस मंच पे। आज का डिस्कशन काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है बिकॉज नाम ही क्या है, what to do what not to do. But कब? वाइल प्रिपेयरिंग द सिलेबस। मतलब आप जब आप अपना सिलेबस कर रहे हो, जब आप प्रिपेयर कर रहे हो, क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए, क्या चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए। बट उसके पहले देखो, जैसे जैसे CSAT का एग्जाम पास आ गया ना, तो दिलों की थोड़ी धड़कन बढ़नी शुरू होगी कि यार कैसे करें, जीएस भी करनी है साथ में, साथ में CSAT इतना मुश्किल था तेईस का, तो चौबीस में पता नहीं हाई तो मची होगी, पता नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा। कुछ बच्चे इतने ब्रिलियंट हैं जीएस में, मैं बता नहीं सकता, बट CSAT में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वो बस ऐसे इतना पढ़ के गए कि बस पास होने लायक। फिर हुआ कि एंड में दो चार क्वेश्चन ऊपर नीचे और टाटा बाय बाय। जीएस जितनी मर्जी अच्छी हो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, एग्जामिनर को फर्क नहीं पड़ता आप जीएस में कितना अच्छे हो ना जी ना। मैं पहले ही बता रहा हूँ, एग्जामिनर को कोई लेना देना नहीं। आप एक साल से तैयारी कर रहे हो, आप दो साल से कर रहे हो, <coughs> आप कब से तैयारी कर रहे हो, हाँ जी। बेसिकली एग्जामिनर को मतलब ऑल ओवर आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, कि क्या आप जो आपका math reasoning C S G S paper two CSAT बोलते हैं इसको, मैथ रीजनिंग इंग्लिश में भी उतने ही लायक हैं जितने आप जीएस में हैं, क्योंकि क्योंकि उसको नहीं लेना देना कुछ भी। वो कह रहा है भैया मैंने एग्जाम दे दिया, आप इसको क्रैक करके दिखाओ मुझे। तो ये क्या है, ये एक आपके लिए चैलेंज है। किस तरह का चैलेंज है कि आपने इसको करना ही करना, आपके पास चारा नहीं है। ऐसा नहीं है कि दो नंबर कम आगे चलेगा। देखो ये काम तो है नहीं ना कि CSAT में अगर दो नंबर कम आगे, जीएस में दो नंबर ज्यादा ले लिए। It's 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 nature is just qualifying, but उसको क्वालिफाई करना ही एक माइलस्टोन बन चुका आज के टाइम में, ठीक है, क्योंकि हो ही नहीं रहा क्वालिफाई, बच्चों से हो ही नहीं रहा। <coughs> इसीलिए आज का सेशन बड़ा खास है, यूनिक है, क्योंकि आप लोगों को यही नहीं पता कि जब प्रिपेयर करना है तो कैसे करना है, उसको आगे कैसे लेके जाना है। तो समझिए इन चीज़ों को, what to do what not to do. सबसे पहले what to do कि हमें करना क्या है जब हम एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिलेबस को कैसे टैकल करना है, कब हमें टेस्ट सीरीज लगानी है, कब हमें माइक्रो कोर्सेज को करना है, कैसे हमें करना है। देखो मेरी बात समझो ध्यान से, what to do. अगर मैं सीधी सी बात, सबसे पहले सबसे पहले सिलेबस क्या होना चाहिए, complete your syllabus, complete your <coughs> कि सिलेबस सबसे पहले क्या करना चाहिए आपको, जो आपका सिलेबस है ना CSAT का, चाहे वो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का हो, चाहे वो रीजनिंग का हो, चाहे इंग्लिश का, सबसे पहले उसे कंप्लीट करो। देखो जैसे इंग्लिश में तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, जितना ज़्यादा आप उसकी प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा आप रीडिंग हैबिट को अच्छा करेंगे, आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। नंबर टू, टाइमली रिवीजन कि आपको, आपने जैसे सपोज करो सबसे पहले हमने परसेंटेज पढ़ा, फिर हमने रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ा, ठीक है। <coughs> होता क्या है, ये हमें आते हैं, हमें अच्छे से आते हैं, बट होता क्या है, जैसे आपने टाइम एंड वर्क कर लिया, प्रॉफिट एंड लॉस कर लिया, बड़े सारे पाँच छह चैप्टर कर लिए अलग अलग, उसके बाद आपने कहीं ना कहीं परसेंटेज एंड रेशियो प्रोपोर्शन को टाइमली रिवाइज नहीं किया, तो इसके जो कॉन्सेप्ट है ना आप भूलने लगोगे। आपको ये तो याद रहेगा, हाँ ऐसा कुछ होता है, बट एक्चुअली में ये नहीं याद रहेगा कि वो क्या होता है। समझो इस चीज़ को, what I am trying to say, what I am trying to suggest, please try to understand कि मैं क्या कह रहा हूं। सबसे पहले तो हमें अपना सिलेबस कंप्लीट करना है कि कैसे, उसके साथ साथ हमें रिवीजन, ये नहीं सोचना हमने कि भाई सिलेबस होगा उसके बाद रिवीजन, गलत चीज है वो। आपने अगर एक चैप्टर कर लिया, उसकी जैसे मैंने सपोज करो मैंने परसेंटेज किया, लाइक अगर मैंने, मैंने सपोज करो परसेंटेज किया, क्लियर, अब परसेंटेज किया, बट साथ के साथ मुझे क्या करना है, इसकी, इसकी क्या करना है, रिवीजन। रिवीजन कैसे करोगे, इसके एमसीक्यूज कीजिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। जैसे परसेंटेज के साथ मेरा, मैंने रेशियो एंड प्रोपोर्शन क्लियर हो गया मेरा, है ना। तो इन दो चैप्टर के आप क्या करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, जो आपका दिल करे, जिस तरह आपका दिल करे उस तरह से आप इसके टाइमली रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। <coughs> क्लियर। तीसरी बात, जब आप करें make proper notes, make proper notes कहने का मतलब क्या है कि आपको अगर कोई चैप्टर है <coughs> उसकी रिवीजन कैसे कर पाएंगे, उसकी रिवीजन आप करोगे कैसे जब तक आपके पास कुछ डाटा ही नहीं है। तो सबसे अच्छा क्या होगा, कुछ रिवीजन के लिए नोट्स तो बनाओ, वो आपके शॉर्ट नोट्स भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, <coughs> कुछ भी हो सकता है। सबसे बड़ी बात रट्टा नहीं मारना कि हाँ ये होता आंख बंद करके लगे, बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको करनी है। नेक्स्ट क्या है मेरे पास इसमें, देखो नेक्स्ट मेरे पास क्या है, हो गया इतना। नंबर चार पे क्या है, टेस्ट सीरीज। <coughs> बच्चे करते हैं, सबसे बड़ी गलती क्या होती है मैं बताऊं, कहाँ पे डीमोटिवेट होते हैं, कहाँ पे डीमोरलाइज होते हैं और कहाँ पे वो सी सेट से दूर जाने लगते हैं, जब वो लगाते हैं टेस्ट सीरीज बिना तैयारी के और बिना अपने सिलेबस को कंप्लीट किए। होगा क्या, सपोज करो अस्सी क्वेश्चन है, ठीक है जी, पचास नंबर बन रहे हैं, साठ नंबर बन रहे हैं और कॉन्सेप्ट इतना ही रहता है, फिर पता क्या लगता है पेपर में तो हो जाएगा, फिर नहीं होता। एक अच्छी टेस्ट सीरीज लगाने का फायदा जब है जब आपका सिलेबस कंप्लीट होगा, याद रखिए बिना इसके कोई फायदा नहीं है, ठीक है, क्योंकि टेस्ट सीरीज आपको क्या बताएगी, और why, why to do test series, because test series will tell you about the loopholes. Loopholes के बारे में सिर्फ टेस्ट सीरीज ही बताएगी कि अगर आपने परसेंटेज के 100 क्वेश्चन की प्रैक्टिस की थी, बट अब टेस्ट सीरीज में क्या है, हर अलग अलग क्वेश्चन हैं। अगर 40 क्वेश्चन एप्टीट्यूड करना, सारे क्वेश्चन अलग अलग हैं, ट्राई टू अंडरस्टैंड, सारे क्वेश्चन अलग अलग हैं, वहां से परसेंटेज के क्वेश्चन करना is a thing to do कि वहां पे आप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे, बिकॉज ये 100 क्वेश्चन का मुझे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे जो एक से दो क्वेश्चन परसेंटेज का आ रहा है, क्या वो कर पा रहे हो, that is the thing to do, that is the thing we have to understand कि कैसे, हाउ, कैसे हम इन चीज़ों को आगे लेके जाएंगे। समझ आ गई बात? तो टेस्ट सीरीज करो, उसके बाद इसकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस टेस्ट, जो आप टेस्ट दे रहे हो इसकी एनालिसिस। ये 4 से 5 पॉइंट अगर जो बच्चा समझ गया उसका बेड़ा पार है। टाइमली रिवीजन करनी है, टेस्ट सीरीज देनी है, लूप होल्स कैसे पता चलेंगे जब आप इसकी एनालिसिस करोगे। वाई, वाई ये क्यों भाई, वाई क्यों एनालिसिस, क्यों <coughs> क्यों एनालिसिस क्यों करनी चाहिए हमें? रीजन, एनालिसिस हमें बताएगी हमारी गलतियां, एनालिसिस हमें बताएगी हमने कहाँ गलती की। सपोज करो मैंने प्रॉफिट एंड लॉस का कोई क्वेश्चन गलत किया, एनालिसिस बताएगी वो क्वेश्चन कैसे होना था। जब आप एनालिसिस करोगे तो आप अच्छे से समझोगे क्वेश्चन को, आप बैठ के आराम से करोगे तो वो गलती दोबारा नहीं होगी, कंफर्म है। जो बच्चा सीरियस रहेगा उससे तो बिल्कुल भी नहीं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको अच्छे से समझनी पड़ेंगी, आपको अच्छे से करनी पड़ेंगी स्टूडेंट्स। क्लियर है? तो please like, share and subscribe the video as well as the channel, because कोई एक ज़रूरतमंद स्टूडेंट हो सकता है जिसे समझना हो कि कैसे मैं अपनी तैयारी को आगे लेके जाऊं, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। क्लियर? चलिए जी, अब व्हाट नॉट टू डू, हमें क्या नहीं करना चाहिए। <coughs> सबसे पहली बात, उन बच-, देखो सीधी सी बात है, जो मैंने किया उसका ऑपोजिट। सबसे पहले बिना सिलेबस के कुछ नहीं करना, बिना सिलेबस कंप्लीट किए कुछ नहीं करना। व्हाट नॉट टू डू, सबसे पहले आपने क्या नहीं करना, बिना सिलेबस कंप्लीट किए कुछ नहीं हाथ लगाना। जब तक आपको सिलेबस की नॉलेज ही नहीं है कि कैसे पूरा करना है, क्या सिलेबस है, तो कुछ नहीं करना, कोई टेस्ट सीरीज नहीं लगानी। क्लियर? और देखो जब आप बिना सिलेबस के मैदान में जाओगे ना, ये वही वाली बात होगी, क्रिकेट खेल रहे हो, लेदर की बॉल है और भाई पैडिंग हमने की नहीं, हमने पैड हमने डाले नहीं है, ग्लव्स हमने डाले नहीं है, ठीक है, हेलमेट हमने डाला नहीं, तो चोट लगेगी ना, बस वो वाला हाल नहीं करना हमने। समझ आ गई बात? तो बिना सिलेबस के कुछ नहीं करना, कोई टेस्ट सीरीज नहीं लगानी। नंबर 2, कभी भी <coughs> ये नहीं सोचना मुझे तो आता है। हर बच्चा ये सोच जाता है कि भाई मुझे तो बहुत आता है, कभी नहीं सोचना। ओवर कॉन्फिडेंस में कभी नहीं आना आपने, क्योंकि अगर यहाँ ओवर कॉन्फिडेंस दिखाओगे तो कहीं ना कहीं ये फायर बैक करेगा और पेपर में स्कोर कम बनेगा। समझ आ गई बात? तो ये दो पॉइंट ऐसे हैं कि बिना सिलेबस के कुछ नहीं। नंबर दो, ओवर कॉन्फिडेंट कभी नहीं होना। नंबर तीन, आप जो एमसीक्यू प्रैक्टिस कर रहे हो ना, वो चैप्टर वाइज नहीं करनी। सबसे पहले देखो एमसीक्यू कैसे करोगे, बच्चे गलती क्या करते हैं बता रहा हूँ, वो चैप्टर वाइज करते हैं, वो मिक्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करते, वो मिक्स्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करते। तो आपने मिक्स क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। सबसे इंपॉर्टेंट बच्चे क्या नहीं करते, वो क्या करते हैं, वो प्रीवियस ईयर छोड़ देते हैं। आपने नहीं छोड़ना, प्रीवियस ईयर बिल्कुल भी नहीं छोड़ने। एमसीक्यू करो चैप्टर वाइज कोई दिक्कत नहीं, बट मिक्स जरूर करने हैं। समझ आ गई बात? तो ये कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो आपको एक नॉर्मल स्टूडेंट से आगे लेके जाएंगे। तो व्हाट नॉट टू डू में सबका सबसे सिंपल फंडा ये कि सबसे पहले अपना सिलेबस कंप्लीट करो। बच्चे करते हैं बिना सिलेबस कंप्लीट किए ना कर, जैसे मैंने जैसे मैं क्या बोलता हूँ, जो बेसिक है ना वो परसेंटेज एंड रेशियो प्रोपोर्शन, दो चैप्टर हैं जो आपका बेस बनाते हैं सी सेट के लिए। अगर आपने यही दो चैप्टर नहीं किए तो आगे के चैप्टर आपको समझ आ भी गए तो डजेंट मैटर, फिर वो एक्स वाई जेड से करोगे आप। तो सबसे पहले व्हाट नॉट टू डू, बिना परसेंटेज एंड रेशियो प्रोपोर्शन के आगे मत बढ़िए। जब तक आपको लग रहा है कि महीन सी रेखा है इन दोनों चैप्टरों में, कि वो महीन सी रेखा आपने क्रॉस करके आप इजीली कर पा रहे हो question, then well and good, तब आप आगे बढ़ सकते हैं। तो अदरवाइज ये गलतियां मत करना प्लीज, बता रहा हूं मैं, क्योंकि ये गलतियां वो जो ऑफनली बच्चे पेपर में करते हैं और इसका खामियाजा पूरा आपका एक साल है। जीएस आप अच्छे से कर लेते हैं बट सी सेट में कहीं ना कहीं दिक्कत आती है। Is that clear? तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.